बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र ba 2nd semester में है, याद रखना जो भी छात्र ba 2nd semester में है और, अ, सेकंड सेम है, सेमेस्टर, सेकंड semester है, तो उनकी हम बात करेंगे Home Science के लिए। जो Home Science के स्टूडेंट हैं, जो भी Home Science के स्टूडेंट हैं, उनका आपके जो एमसीक्यू को कह सकते हैं, जो एमसीक्यू है जो आपके 2022 के एग्जाम में जो आ रहे हैं, आने वाले क्वेश्चन की हम बात करेंगे। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए, क्योंकि हम लोग एमसीक्यू को आपको प्रॉपर तरीके से आपके तक पहुँचा रहे हैं। तो क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जो एमसीक्यू क्वेश्चन करा रही हैं और बहुत सारी यूनिवर्सिटी क्या है, रिटन एग्जाम करा रही हैं, ठीक है। तो आपको सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और दोस्तों को शेयर कर देना है। उसके बाद क्या होने वाला है ध्यान से देखेंगे सभी लोग, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि मैं देखो थ्योरी वाइज जो आपके पेपर हो रहे हैं और छात्र जो भी छात्र इनके पीडीएफ डाउनलोड करना चाहता है हमारे एमसीक्यू की, या फिर आपका जो रिटन एग्जाम हो रहा है थ्योरी वाइज उसकी आप पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं नोट्स के, तो आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं paperhacker dot in website पर जाकर, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या फिर टेलीग्राम पर जाकर फ्री में नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे। आपको सबको सुविधाएं हम अपने थ्रू प्रोवाइड करा रहे हैं, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ठीक है, और उन्हें बताना है कि हम भी कुछ हैं। अब यहाँ देखिए, ध्यान देखिए, हमने, हमने पार्ट वन में, वीडियो के पार्ट वन मैंने पहले से अपलोड कर रखा है और आपने अभी तक नहीं देखा है, तो मैं आप क्या करिए, paper hacker dot in website पर जाइए, वहां ba 2nd semester button पर टच करिए और वहां एक साइड में लिखा होगा इंपोर्टेंट क्वेश्चन एमसीक्यू, एक साइड में लिखा होगा इंपोर्टेंट क्वेश्चन 2022 थ्योरी बाई, ठीक है। तो थ्योरी बाई पर टच करो, थ्योरी बाई इंपोर्टेंट क्वेश्चन आएंगे। यदि आप एमसीक्यू वाले पर टच करोगे तो एमसीक्यू की सारी वीडियोस आपको वहां देखने को मिल जाएंगी। बहुत सिंपल तरीके से हमने सब कुछ आपको मेंशन किया है ताकि आपको कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े। अब देखिए आपके सामने पहला क्वेश्चन है और इस, इस टॉपिक से क्वेश्चन बनेंगे। इसमें लगभग 22 क्वेश्चन हम तीसरे टॉपिक से, जिसे हम कहते हैं प्राकृतिक जो जनपद रेशा होता है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे। अब यहाँ से कौन-कौन से क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है वो बात करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन है कि ऊन, देखो कह रहा है ऊन के तंतु में कितनी परत पाई जाती है। अब ऊन का कोई तंतु है, कोई रेशा है, तो उसमें कितनी परत पाई जाएंगी, तो आपको कोई 3 परत पाई जाती हैं जब कोई ऊन को बनाया जाता है। तो आपने जब गांव में या फिर शहर में आप रहते हैं तो आपने जरखेट वगैरह सिलते हुए महिलाओं को देखा होगा कि ऊनी जैकेट सिलती हैं महिलाएं, घर में बैठ के काम करती हैं। वो उसमें जो आप एक तंतु, एक जो धागा होता है ऊन का, उसमें 3 छोटे छोटे तंतु से मिलकर बना होता है। तीन उसमें एक तंतु क्या है, 3 तंतु उसमें मिले होते हैं, इस तरीके से, इस तरीके से काम करते हैं। तो ये चीज आपको ध्यान देखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ कह रहा है प्रोटीन तंतु है। प्रोटीन कैसा तंतु होता है, तो आपको रेशमदार प्रोटीन का तंतु होता है, रेशमदार होता है, याद रखिए रेशमदार होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैंने इस तरीके से आपको पीडीएफ दिया है क्योंकि आपको पीडीएफ को पढ़ना है, उसके बाद आंसर को पढ़ना है, क्वेश्चन को पढ़ना है, आंसर को पढ़ना है, क्वेश्चन को पढ़ना है, आंसर को, और विकल्पों को पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आप बेहतरीन तरीके से पढ़ने वाले हैं और चैनल को आप सब्सक्राइब कर चुके हैं, मुझे पता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम के कीड़े के जीवन की कितनी अवस्थाएँ होती हैं? मतलब जो रेशम का कीड़ा होता है वो कितनी अवस्थाओं में अपना रहता है, जीवन व्यतीत करता है, तो आपको चार अवस्थाएँ होती हैं। अब उन चार अवस्थाओं के बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, लाइन बस लास्ट तक बने रहिए, शांतिपूर्वक सुनिए, वीडियो को देखिए, थोड़ा सा माइंड को लगाना है तो लगा लीजिए, बस आराम से काम हो जाएगा आपका और पास हो जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्राकृतिक रेशा सबसे लंबा होता है या प्राकृतिक रेशे में सबसे लंबा रेशा कौन सा है? तो आप होगा रेशम का रेशा जो होता है वो सबसे लंबा होता है, रेशम का रेशा सबसे लंबा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्राकृतिक रेशा है? तो इसमें से प्राकृतिक रेशे की जो बात की जाए वो होता है रेशम का जो रेशा होता है वो प्राकृतिक रेशा होता है, रेशम वाला, ठीक है। वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि रेशम का जन्म किस देश में हुआ है? तो आप सभी कहेंगे कि जो रेशम का जो जन्म हुआ था वो चीन में हुआ था। किसको रेशम का जनक कहा जा, मतलब कि जन्म जहां हुआ था, जन्मदाता जो कौन किस देश को कहा जाता है, तो आप कहोगे चीन को कहा जाता है, ठीक है। इस तरीके से आपको थोड़ा सा याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वस्त्रों का राजा किसे कहा जाता है? तो रेशम को कहा जाता है। और रेशम कहाँ से उत्पन्न हुई थी? चीन से उत्पन्न हुई थी, चीन से उत्पन्न हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेशम के कीड़े की प्रजाति होती है, तो आपको पता है जो रेशम की कीड़ा होता है उसकी जो प्रजाति होती है वो होती है बॉम्बिक्स मोरी। जी हाँ, बॉम्बिक्स मोरी के नाम से जानी जाती है प्रजाति जो रेशम के कीड़ा का निर्माण, रेशम जो कीड़ा होता है वो रेशम का निर्माण करता है। वहीं एक नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेशम के कीड़े के जीवन चक्र का सही क्रम कौन सा होता है? जब रेशम का मतलब जीवन चक्र वो कब, रेशम का कीड़ा रेशम कैसे बनाता है? तो आपको गए सबसे पहले जो रेशम का जो कीड़ा है वो अंडा देता है, अंडा के बाद में एक लार्वा उससे उत्पन्न होता है और लार्वा से क्या होगा बेटा, प्यूपा उत्पन्न होगा और प्यूपा के बाद वो कीड़ा बनता है। इस तरीके आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने आ चुका है कि रेशम के कीड़े की आयु या फिर जीवन काल होता है। रेशम के जो कीड़ा होता है उसका जो जीवन काल होता है वो होता है दो महीने। कितने का होता है? दो महीने का, का आयु होता है। रेशम के कीड़े का आयु कितनी होती है? दो महीने होती है, इसको आप याद रखेंगे। यहाँ कह रहा है ऊन के, यहाँ कह रहा है ऊन में पाए जाने वाला प्रोटीन है, तो ऊन, ऊन में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो आप कहेंगे उसमें पाया जाता है बेटा ऊन के अंदर जो ऊन होता है उसमें एक प्रोटीन पाया जाता है जिसे हम कहते हैं सेरेसिस, सेरे सेरेनिन एक प्रोटीन पाया जाता है। इसको आप याद रखेंगे कि प्रोटीन के जो ऊन के अंदर जो प्रोटीन पाया जाता है वो सेरेनिन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने।
संश्लेषित प्रोटीन हो गया। उसके बाद में आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से प्राकृतिक जनवत रेशा कौन सा है? तो प्राकृतिक जनवत रेशा ऊन है, इस बात को याद रखेंगे। निम्न में कौन सा जन्मत तंतु नहीं है? तो आपको के ऊन तो होता है, रेशम भी होता है, बाल भी होते हैं जो जन्म लेते हैं, लेकिन जूट क्या है वो जन्मत नहीं होता, मतलब जो जन्म नहीं लेता, उत्पन्न नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदहवां क्वेश्चन को यदि फोकस किया जाए तो यहाँ कह रहा है कौन सा कपड़ा अपनी व्यवस्था एवं चमक के लिए प्रसिद्ध है? ऐसा कौन सा कपड़ा है जो अपनी व्यवस्था के लिए और चमक के लिए प्रसिद्ध है? वो होता है सिल्क वाला कपड़ा। जो सिल्क वाला कपड़ा होता है वो बहुत चमकीला होता है और कैसा होता है, व्यवस्थाजनक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऊन। ऊन की जब बात की जाए तो ताप का बुरा सं, जो संवाहक कहा जाता है, यदि ऊन की बात की जाए तो ताप का बुरा संवाहक कहलाता है। ये बहुत ज्यादा ताप देता है, बहुत ज्यादा गर्मी देता है, इस तरीके से कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, वो है प्रोटीन तंतु बनते हैं। तो प्रोटीन तंतु किसके बने होते हैं? तो आपको के कार्बन, कार्बन देखो कार्बन के बने होते हैं, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से बने होते हैं। किस किस से बने हो जाते हैं? प्रोटीन तंतु बने होते हैं कार्बन से, हाइड्रोजन से, ऑक्सीजन से और हाइड्रोजन से, ठीक है। इस तरीके से आपको याद रखना है। और नाइट्रोजन से, चार तंतु से बने होते हैं प्रोटीन तंतु, जैसे कार्बन से होगा, हाइड्रोजन से होगा, ऑक्सीजन से होगा और नाइट्रोजन से, ये चार तंतु हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेशम के कीड़े को किस अवस्था में मारकर तंतु प्राप्त किया जाता है? मतलब कि किस अवस्था में यदि हम रेशम के कीड़े को मार दें कि वो रेशम प्राप्त करेगा, वो अवस्था कौन सी होती है? वो होती है कोकिन अवस्था, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन और बनता है कि रेशम के रेशम के रेशे को प्राप्ति कीड़े किस अवस्था में से होता है, किस अवस्था से हम रेशम को प्राप्त कर सकते हैं? तो कोकीन की अवस्था से प्राप्त कर सकते हैं। और रेशम प्राप्त करने के लिए कीड़े को किस अवस्था में मारा जाता है? तो आपको कोकिन की अवस्था में मारा जाता है, तब वो रेशम प्राप्त हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम का रेशम का रेशा प्राप्त किया जाता है, तो कोकिन के द्वारा रेशम का रेशा प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जानवत रेशा युक्त होते हैं, प्रोटीन युक्त होते हैं। जो जनवत रेशा होते हैं उनमें प्रोटीन होता है, याद रखिए, जो जनवत रेशा होता है उनमें प्रोटीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉट्स कॉट्स वूल किस तंतुओं के मिश्रण से बनते हैं? जो कॉट्स वूल रेशा होता है वो किस मिश्रण से बना होता है? तो आपको के रुई और ऊन के मिश्रण से बना होता है, रुई और ऊन के मिश्रण से बना होता है। मैंने कहा पहले आप क्वेश्चन को पढ़िए, आंसर को पढ़िए, क्वेश्चन को पढ़िए, आंसर को, चारों ऑप्शन पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। यदि आप ध्यान दोगे तो आपका माइंड है वो भटक जाएगा और पेपर देते समय आप विचलित हो जाओगे, वो आपको बिल्कुल नहीं करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ कह रहा है मेमना। मेमना किसे कहते हैं? मेमना किसे कहा जाता है? तो भेड़ के बच्चे को मेमना कहा जाता है बेटा, भेड़ के बच्चे को मेमना कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेलुलोज तंतु नहीं है। सेलुलोज तंतु कौन सा नहीं होता? रेशम एक सेलुलोज तंतु नहीं होता है, इस बात को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने वो है, कृमित रेशा। अब देखो कृत्रिम रेशा जो हम रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कृत्रिम रेशा से रिलेटेड क्वेश्चन बताइए तो वो कौन कौन से होंगे, उन क्वेश्चनों को हम देखते हैं। पार्ट ये हमारा दो चल रहा है बेटा, पार्ट दो चल रहा है, पार्ट पहले से हमने एक करा रखा है, पार्ट दो है, पूरे ध्यान से देखना है। यहाँ कह रहा है रासायनिक तंतु नहीं है, तो बेटा जूट एक रासायनिक तंतु नहीं होता है। नारियल यहाँ कह रहा है ना, सॉरी नायलॉन है, नायलॉन क्या होता है? ये ताप का बुरा संवाहक होता है, नायलॉन भी ताप का बुरा संवाहक होता है, इस बात को याद रखिएगा। और ऊन भी ताप का बुरा संवाहक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है रेयॉन का जनक किसे कहा जाता है? रेयॉन का जनक की बात की जाए वो है रॉबर्ट हुक को रेयॉन का जनक कहा जाता है, इस बात को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनमें से कौन सा कृमिक रेशा नहीं है? जी हाँ, कृमिक रेशा कौन सा नहीं है? वो है लेनिन। लेनिन एक कृमिक रेशा नहीं होता है, जिसे हम कृत्रिम रेशा भी बोला जाता है, ठीक है, जिसे बनावट रेशा बोल सकते हैं, ठीक है। तो एक लेनिन होता है, वो एक क्या है, कृत्रिम रेशा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है निम्नलिखित में रासायनिक रेशा है, तो रासायनिक रेशा जो डॉक्रॉन एक रासायनिक रेशा के नाम से जाना जाता है। बाकी जो आप कपास, रेशम और ऊन देख रहे हैं प्राकृतिक रेशा के अंतर्गत रखे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में कौन सी धातु निम्न देखो निम्न में कौन सी धातु नहीं है? तो धातु कौन सा, देखो तांबा एक धातु होता है, पीतल एक धातु होता है, लोहा एक धातु होता है, लेकिन जो पॉलीमर की बात की जाए ये धातु नहीं होता है, द्रव्य होता है पॉलीमर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि कौन सा कृत्रिम तंतु नहीं है, तो कृत्रिम तंतु कौन सा नहीं है, वो है हेम्प। जो हेम्प है वो कृत्रिम तंतु नहीं है, इस बात को आपको याद रखना है, क्योंकि कपास को आ, कपास को पश्चिम बंगाल में हेम्प के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला जाएगा कौन सा रेशा जादुई रेशा के नाम से जाना जाता है? जादुई रेशा बेटा जो नायलॉन होता है, नायलॉन को नायलॉन को जादुई रेशा के नाम से जाना जाता है। जादुई रेशा के नाम से कभी पूछ रहे तो नायलॉन को बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पिरेटेड स्पिरे, स्पिनरेट का प्रयोग किसके तंतु बनाने में किया जाता है? तो रियॉन बनाने में किया जाता है स्पिनरेट का यूज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एस्बेस्टोस किस या कौन सा रेशा है? एस्बेस्टोस जो रेखा रेशा होता है, जो एस्बेस्टोस रेशा होता है वो खनिज रेशा के नाम से जाना जाता है, वो खनिज रेशा, ठीक है, खनिज से प्राप्त होता है इसलिए खनिज रेशा बोला जाता है एस्बेस्टोस रेशा को। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि जो अग्नि के पास, ठीक है, अग्नि के पास लाने पर जो तंतु सुकड़ने लगता है उसे क्या कहते हैं? और बेटा उसे कहा जाता है लाइलॉन। लाइलॉन एक ऐसा होता है जब आग से दिखा दिया जाए तो वो क्या है, झुलस जाएगा, सुकड़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, रासायनिक तंतु नहीं है बेटा, रासायनिक तंतु रेशम एक रासायनिक तंतु नहीं होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक रेशा नहीं है? तो बेटा प्राकृतिक रेशा रे, प्राकृतिक रेशा जो नहीं है वो है रेयॉन। रेयॉन एक प्राकृतिक रेशा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि मानवकृत रेशा है, मानवकृत रेशा कौन सा है? वो भी आपका रेयॉन एक मानवकृत रेशा है, ठीक है, लेकिन प्राकृतिक रेशा नहीं है, वो रेयॉन नहीं है। बाकी रेशम, ऊन और ये कपास ये प्राकृतिक रेशा होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्लास्टिक। प्राकृतिक का मतलब होता है जो भगवान ने बनाया है, अचानक उत्पन्न हुए हैं, वो हमारे प्राकृतिक होते हैं। मानव निर्मित जो होते हैं, जो हम लोगों ने उनको अजीब तरीके से बनाया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्लास्टिक तंतु है। प्लास्टिक तंतु क्या होता है बेटा? देखो प्लास्टिक तंतु है, ये प्लास्टिक फाइबर है, तो आपको गए लाइलॉन एक प्लास्टिक की तरह होता है, क्योंकि तभी वो आग के सामने जाने पर झुलक जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नायलॉन कितने ताप पर पिघल जाता है? तो बेटा वो होता है चार सौ बयासी फ़ारेनहाइट जो टेम्परेचर होता है उस पर यदि नायलॉन को रखा जाए तो वो पानी की तरह पिघल जाएगा, इस बात को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नायलॉन के रेशे का नाम क्या होता है? तो नायलॉन में जो रेशा निर्मित होता है, कपड़ा, नायलॉन का कपड़ा होता है, उसमें जो रेशा होता है वो रेशा 66 होता है, मतलब छियासठवां रेशा कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कृत्रिम रेशा का नाम दिया जा दिया गया है, तो कृत्रिम रेशा का जो नाम दिया है तो किसके द्वारा दिया गया है, इस तरीके से आपको याद रखना है, वो है डॉकरॉन के द्वारा दिया गया है। ये हमारे पार्ट टू के क्वेश्चन जो थे, महत्वपूर्ण क्वेश्चन लगभग में छत्तीस और चालीस क्वेश्चन मैंने आपको प्रोवाइड करा दिए हैं पार्ट टू में। पार्ट थ्री में हम धागों का प्रकार कैसे होते हैं और धागों का निर्माण कैसे किया जाता है, कि कताई या फिर कढ़ाई मशीन कैसे इसका उपयोग करते हैं, वो चीजें हम डिस्कस करेंगे पार्ट थ्री में। लास्ट तक वीडियो बने रहिए और आ, हम डेली अपलोड कर रहे हैं एमसीक्यू क्वेश्चनों की लिस्ट, ताकि आपको सारे क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन बाहर ना जाए। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।